हर हर महादेव, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप जिन जिन या कोई भी साधना में सिद्धि चाहते हैं तो उसको मंत्र का उपयोग कैसे करते हैं, तो वो एक आपको सरल प्रयोग बताएंगे जो कि प्राचीन काल से सरा आ रहा है। बात करते हैं जैसे साबर मंत्र की, तो उसमें कई सारी कस्में लगती है, उसी प्रकार से मंत्रों का प्रयोग भी अलग-अलग तरीके से किया जाता है। आपसे बस एक निवेदन है, आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा। हर हर महादेव आप सभी को। अगर आप भगवान भोले को मानते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वरना नहीं मानते हैं तो अभी वीडियो छोड़ के चले जाएं। अल्लाह खुदा इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस मालिक को मानते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब आपको ये पता होना चाहिए कि प्राचीन काल से जो ज़्यादातर मंत्र होते थे उसमें हर मंत्रों में किसी में दुआई लगती थी, किसी में कसम लगती थी, किसी में कुछ और लगता था। जैसे साबर मंत्रों की बात करें तो उसमें आपने देखा होगा कि शब्द सासा पिंड काशा फुरो मंत्र ईश्वरो वासा, यानी ईश्वर का वासा, उसमें ईश्वर की दुआई, गुरु की दुआई दी जाती है। ऐसे ही बहुत सारे मंत्र हैं, उसमें इस्माइल जोगी की दुआई दी जाती है। बहुत सारे मंत्र है उसमें लूना समारन की दुआई दी जाती है। बहुत सारे मंत्र उसमें ख्याल करे मुकादिर साहब की दुआई दी जाती है। बहुत सारे मंत्र है तो उसमें हजरत साहब की दुआई दी जाती है। तो आपको क्या करना है, आपको अगर आपने बहुत से मंत्रों का प्रयोग किया है और उसमें आपने कोई दुआई नहीं लगाई है तो आप उस मंत्र को दुआई के साथ में उसका प्रयोग करें। चाहे मंत्र कोई भी है, साबर मंत्र है, साबर मंत्र में ज़्यादातर दुआई लगी हुई होती है, उसमें अलग से ज़रूरत नहीं होती। अब इस्लामिक धर्म के भी मंत्र होते हैं तो उसमें ज़्यादातर अगर आप हज़रत सुलेमान साहब के मंत्र की दुआई दी जाती है, जैसे आपको कसम है हज़रत सुलेमान पैगंबर की, ये शब्द आप अगर उस मंत्र के लास्ट में, उस अमल के लास्ट में बोल के उसका प्रयोग करते हैं तो वो शक्ति है, उसको डर होता है, खुदा का डर है उसको, हज़रत सुलेमान का डर है, उसकी वजह से उनकी दुआई लगने से बेहतर है कि वो शक्ति आपके सामने आ जाती है, उसकी सिद्धि हो जाती है। ये होता है इस्लामिक धर्म में ज़्यादातर हज़रत सुलेमान साहब की ये दुआई दी जाती है। चाहे आप किसी आ, किसी के कोई jinn jinnat निकाल रहे हैं या कोई और उससे भूत प्रेत कोई निकाल रहे हैं तो उसको कलमा पढ़ाया जाता है, हज़रत साहब की उसको कसम दी जाती है, फिर उससे वादा लेने के बाद में उससे कई सारे वार्तालाप करते हैं। तो ये एक अलग तरीके का शेड्यूल होता है, किसी भी शक्ति को आकर्षित करना, किसी से वार्तालाप करना, किसी से कोशिश बुलवाना, किसी तक पहुंचना और किसी को अपने तक पहुंचाना। ये मंत्रों में दुआई एक अलग तरीके का सिस्टम होता है। अगर आप इसको इस प्रकार से प्रयोग में लेते हैं तो आप जैसे कोई jinn ka amal कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि अब बहुत दिन हो गए उसमें और वो मंत्र आप दस पंद्रह दिन हो गए आपको उसमें कुछ अनुभव नहीं हो रहे हैं, तो आप उस अमल के पीछे आपको कसम है हज़रत सुलेमान पैगंबर की, ये शब्द लगा दीजिएगा। ये लगाने के बाद में वो शक्ति, जो कोई भी शक्ति होगी, वो आपके सामने खड़ी आ जाएगी, वो आपकी तरफ आएगी, वो हज़रत साहब से डरेगी, वो खुदा से डरेगी और वो शक्ति है जैसे आपने उसको बुलाया है, उसका आह्वान किया है, तो वो आपकी ओर आएगी। यही प्रोसेस सनातन धर्म के जैसी प्राचीन साबर मंत्र होते उसमें भी होते हैं। तो अगर आप कोई भी साधना करें तो उसमें ये प्रोसेस अवश्य अपनाएं। अगर आपको लगता है कोई कोई मंत्र है, कोई अमल है जिसमें आपको सफलता नहीं मिल रही है, तो ये एक सफलता का गुप्त रहस्य है, इसको आजमाइएगा, आप ज़रूर इसमें सफल होंगे। आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हर हर महादेव आप सभी को खुदा हाफिज़।